अब हम देखते हैं पेरिटॉन्सिलर Abscess. अभी हमने पढ़ा था लुडविग्स एंजाइना, जो कि था हमारा प्राइमरी मैंडिबुलर स्पेसेस का इन्फेक्शन, ठीक है। Peritonsillar Abscess क्या है? पेरिटॉन्सिलर स्पेस में इन्फेक्शन हो जाना। जैसे कि ये हमारा टॉन्सिल था, ठीक है, पैलेटाइन टॉन्सिल, और इसकी कैप्सूल होती है आउटर कवरिंग, ठीक है। अब उसके लेटरल साइड पे क्या होता है? सुपीरियर कंस्ट्रिक्टर मसल, ठीक है। अब कैप्सूल और सुपीरियर कंस्ट्रिक्टर मसल के बीच में जो स्पेस होता है उसे हम कहते हैं पेरिटॉन्सिलर स्पेस। और अगर इसके बीच में कुछ भी इन्फेक्शन हो जाए हो जाए और उससे एब्सेस बन जाए तो हम उसे कहेंगे peritonsillar Abscess या फिर क्विंसी, ठीक है। इसकी एटियोलॉजी भी सेम है लुडविग्स एंजाइना जैसे, और स्टेफेलोकोकस, स्ट्रेप्टोकोकस, स्ट्रेप्टोकोकस और स्टेफेलोकोकस मेनली होते हैं, इन्फेक्ट करते हैं, ठीक है, ठीक है। और इसमें होता क्या है कि एक्यूट टॉन्सिलाइटिस हो गया, उसके बाद ये एब्सेस बन सकता है। अब जैसे इसमें क्रिप्ट्स थे, ठीक है, क्रिप्टा मैग्ना हो गए इन्फेक्ट, उन्होंने क्या कर दिया, इंट्राटॉन्सिलर Abscess बना लिया, ठीक है। अब वो हील हुआ नहीं, ठीक है, ठीक है। अब वो एब्सेस और फर्दर इंक्रीज हो गई और उसने क्या किया, फिर वहाँ पे बर्स्ट हो गई। अब जब वो बर्स्ट हो गई तो क्या करेगी, पेरिटॉन्सिलाइटिस करेगी और एब्सेस फॉर्मेशन करेगी, ठीक है। और इसमें फर्दर फिर कॉम्प्लिकेशन भी हो सकते हैं, जैसे कि यहाँ से अब वो पेरिटॉन्सिलर स्पेस से अगर लेटरली चला जाए, यहाँ पे होता है हमारा पैराफेरेंजियल स्पेस, ठीक है, और अगर तो वहाँ पे एब्सेस कर सकती है, और अगर पीछे चली जाए तो रेट्राफेरेंजियल Abscess कर सकती है। अब let's see about the clinicals. तो एब्सेस हो रखा है, ठीक है, इन्फेक्शन है, तो जनरल में क्या होगा, फीवर होगा, chills, rigor, malaise, headache, nausea और कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, ठीक है। और अब लोकली हमारे ओरोफेरिंग्स में क्या होगा, सीवियर पेन होगा, होगा यूनिलेटरल होता है जिस साइड का इन्फेक्टेड होता है थ्रोट में, ठीक है। ओडाइनोफेजिया मतलब कि ग्लूटिनेशन नहीं हो पा रही है, कि भाई सलाइवा भी अंदर नहीं जा पा रहा है, ठीक है। और ड्रूलिंग होगी, दर्द होता है। एक होता है इसमें हॉट पोटैटो स्पीच, ठीक है, फाउल स्मेल करेगा क्योंकि भाई टॉन्सिलाइटिस है। और ट्रिस्मस मतलब कि हमारी जो मूवमेंट रुक जाती है, ठीक है। ईयर एक हो सकता है इप्सिलेटरल, ठीक है। ये तो हमारे हो गए नॉर्मल साइंस, ठीक है, ये हो गए, ठीक है। फिर हमारे बात आते हैं इसके एग्जामिनेशन में। जब हम इसके एग्जामिनेशन करते हैं तो टॉन्सिलर पिलर्स जो हमें मिलते हैं वो एडोमेटस होते हैं, और जो यूवुला है वो पुश्ड होता है टुवर्ड्स the opposite side. ये इसका बहुत ही कैरेक्टरिस्टिक फीचर है कि भाई यूवुला जो है वो दूसरी साइड पे पुश्ड हो जाएगा। क्यों? क्योंकि क्विंसी से वो बहुत ज़्यादा इन्फ्लेम्ड हो चुका है एरिया, ठीक है, तो वो पुश कर देता है दूसरी वाली साइड पे यूवुला को। सॉफ्ट पैलेट बल्ज हो जाएगा। और इसमें लिम्फ नोड्स इन्वॉल्वमेंट होती है, मेनली होती है जुगुलोडाइगेस्ट्रिक लिम्फ नोड की एडिनोपैथी हो जाएगी, ठीक है। नहीं, और इसमें होता है टोर्टिकोलिस, उसमें क्या होता है कि पेशेंट जो है उसकी नेक को टिल्ट करके रखता है जिस साइड पे एब्सेस है, ठीक है। ये एग्जामिनेशन हो गए। इन्वेस्टिगेशन में हम कॉन्ट्रास्ट एनहेंस्ड सीटी स्कैन और एमआरआई कर सकते हैं, नीडल एस्पिरेशन कर सकते हैं, टॉन्सिल से निकाल के उसको कल्चर और सेंसिटिविटी के लिए भेज देना लैब में, फिर उससे बैक्टीरिया पता चल जाता है।
ठीक है। और फिर बात करते हैं ट्रीटमेंट की। सबसे पहले हॉस्पिटलाइज करेंगे, आईवी फ्लूइड्स देंगे डिहाइड्रेशन और इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस के लिए, एंटीबायोटिक्स ऑब्वियसली देंगे ही, ब्रॉड स्पेक्ट्रम क्योंकि इसमें वो एनारोब्स और एन एरोब्स दोनों इन्वॉल्व हो सकते हैं, एनाल्जेसिक्स देंगे, पेन हो रहा है, ठीक है। और मेजर इसका ट्रीटमेंट आता है फिर इंसीजन एंड ड्रेनेज एब्सेस को निकालने के लिए। और टॉन्सिलेक्टोमी कर सकते हैं, उसको कहते हैं फिर क्विंसी टॉन्सिलेक्टोमी, ठीक है। फिर बाकी कॉम्प्लिकेशंस मैंने बताई दी थी, पैराफेरेंजियल एब्सेस हो सकता है, लेरेंजियल एडिमा हो सकता है, सेप्टिसीमिया हो जाएगा, न्यूमोनाइटिस हो सकता है, जुगुलर वेन थ्रोम्बोसिस और हीमरेज वगैरह हो सकते हैं, ठीक है। दैट्स ऑल. ये छोटा सा क्विंसी था, ये छोटा सा क्विंसी था। अब पढ़ते हैं रेट्रोफेरेंजियल एब्सेस।